हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का your class पे। मेरा नाम है तान्या। कैसे हो आप सभी? चलो जल्दी से आ जाओ। एक्साइटेड थे कि नहीं, क्या चल रहा है लाइफ में, ये सारी गॉसिप चाहिए मुझे कमेंट सेक्शन में, ठीक है? सो जल्दी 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 से बता दो, और इतने में जरा देख लूं कि तुम में से कितने लोग आए हैं वादा करके और कितने लोग नहीं आए हैं। ऑल राइट, हाय गाइस, फटाफट से अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर दो क्योंकि आज का लेक्चर बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, ठीक है? तुमने बोला था मैम लाइव आना, इसलिए मैं लाइव आई हूँ, ठीक है, वरना मैं रिकॉर्डेड लेक्चर भेजती। तो मैं तुम्हारे लिए आई हूँ और अभी मेरे को चाहिए कि आप लोग फटाफट से अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करो और उन्हें भी बुलाओ। Let's see कि कौन अपने फ्रेंड को लेकर आता है। Okay, I can see Vanshika. बेटा अपने नाम से प्लीज अकाउंट बनाया करो, ऐसे ऐसे नाम रख लेते हो तुम कि मैं बोल भी नहीं पाती। राजकमल, ऑल राइट, तो फटाफट मोहम्मद अब्बास, चलो यार जल्दी से आ जाओ। हाँ बेटा, मेंटी क्विज का सेशन होगा, ठीक है, ऑब्वियसली होगा। चलो जल्दी से आ जाओ। हेलो मैम, हाय बेटा, हाय। फटाफट से यार, फटाफट से इसको फटाफट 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 लाइक करो और अपने दोस्तों को भी बुलाओ, ठीक है। और अपन सबके कमेंट्स चेक करते हैं, ठीक। तो वहीं से I got to know कि you guys want live lecture of nouns of grammar series, तो इसलिए लाइव लेक्चर हो रहा है, तो फटाफट से आ जाओ। और कैसे हो तुम सभी ये बता दो मेरे को एक बार। हेलो बेटा, गुड इवनिंग। बेटा कोई भी class के बच्चे Nouns देख सकते हैं, ठीक है। इसमें हम Nouns को कंप्लीटली कवर अप करने वाले हैं, ठीक है, कंप्लीटली कवर अप कर रहे हैं हम लोग किसको, Nouns को। ऑल राइट, मेरे को बस एक सेकंड दे दो। तुम बोल रहे होगे मैम ये क्या कर रही है, मैम तुम्हें ही चेक कर रही है बस। चलिए सॉर्टेड। हाँ जी, तो ਦੱਸੋ ਜੀ ਹੁਣ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ, ਕੀ ਹਾਲ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ? बेटा इसमें मेंटी नहीं, मेंटी का एक अलग से सेशन रखने वाली हूं मैं, ठीक है। तो वो सेशन आप लोग तभी कर पाओगे जब आपको Nouns अच्छे से आते होंगे, ठीक है। चलो करें फिर शुरू। तो इस पूरी एंटायर वीडियो में अपन लोग क्या करेंगे, Nouns को कंप्लीटली खत्म कर देंगे। कितने टाइप के होते हैं, क्या होता है। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच का पार्ट है, सबसे जरूरी पार्ट है क्या, हमारा नाउन, यानी कि हमारी संज्ञा। चलिए सो, सबसे पहले क्या लिखा है? सबसे पहले लिखा है यहाँ पर देखो क्या लिखा है, समझो इस बात को। लिखा है first will cover the different types including countable, uncountable, common, proper, abstract, concrete, collective, possessive, singular and plural. देख रहे हो कितने प्रकार के हमारे Nouns होते हैं, ठीक। तो ये सारे ही प्रकार के Nouns हम लोग आज ही कवर कर देंगे। ऑल राइट, ठीक है। हाय बेटा Utkarsh, but you didn't behave in a good way. खैर will talk about it later, but okay, hi, welcome बेटा शिवम मौर्य। देखिए अभी class को शुरू हुए दो मिनट हुए हैं, ठीक है। So let's be good kids and Menti quiz आप तभी कर सकते हो जब आपको पहले दिमाग में कुछ आता हो। तो जब तक हम सीखेंगे नहीं क्विज में नहीं कराऊंगी, है ना। केवल खेलने के लिए अपन नहीं मिलते हैं। जब आप एक बार ही कर देंगे, मुझे भी पता है कि आप लोगों को क्या कराना है, तो मैं कराऊंगी, और जितना आप लोग फन सोच रहे हो उससे डबल फन मैं कराऊंगी। पर अभी के लिए, अभी के लिए प्लीज पढ़ लो, ठीक है। हम सिर्फ टीचर स्टूडेंट्स नहीं है ना, वी आर आल्सो फ्रेंड्स। तो अगर आप लोग मेरी बात सुनोगे तो मैं आपकी डबल बात सुनूंगी। ओके बच्चे, समझ में आया? अगर आप लोग मेरी बात को सुनोगे तो मैं ज्यादा और, और ज्यादा बात सुनूंगी आपकी। चलो तो फटाफट फटाफट से ये शेयर कर दो, ठीक है। ऑल्सो मैं इंस्टा पे भी डाल देती हूँ, आप लोग भी शेयर कर दो इसको, ताकि सारे ही बच्चे हमारे साथ जुड़ जाएं और फिर हम हमारी आज के Lecture को आगे बढ़ा पाएं। अगर अभी तक आप लोगों ने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो आप लोग कर सकते हो, Taniya अंडरस्कोर डाउटनट, ठीक है। तो एक बारी मैं मेरे इंस्टा वाले बच्चों के लिए भी डाल दूं ताकि वो लोग भी हमारे साथ जुड़ जाएं। All right, just a second. चलिए तो अब इंस्टा वाली जनता भी हमारे साथ जुड़ जाएगी और फिर आएंगे अपने को पढ़ने में मजे। It's okay, Utkarsh, I understand, beta, but that doesn't mean na ki you will behave this way with us. Even, you know, we have bad days, but we never, you know, show that. We always keep a smile. So you just can't behave in that manner. That's very hurtful. And coming that from you, you are one of the kids that we, you know, adore. But that was really shocking and hurtful. चलिए बेटा, ऑल राइट किड्स, तो शुरू करते हैं बेटा, ठीक है। तो आज अभी तक मैंने आपको बताया कि Nouns के इतने सारे टाइप होते हैं, राइट। तो हम सारे ही टाइप्स पे फोकस करेंगे and we'll also look at some of their different functions in sentences, ठीक है। तो ये भी हम लोग करने वाले हैं कि एक वाक्य में नाउन का क्या फंक्शन होता है, ये चीज भी हम लोग क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। चलिए, तो यहाँ से हमारा लेक्चर शुरू हो रहा है। सभी बच्चे पहले ध्यान देंगे। अगर आप आज का लेक्चर ढंग से देखोगे तो आपको Nouns कंप्लीटली समझ में आ जाएगा। ऑल राइट क्यूटीज, चलो। A noun is a word which names as a person or a place, thing, animal or an idea. जैसे कि मैंने आपको लास्ट क्लास में जब मैं आपको बेसिक इंट्रोडक्शन दे रही थी बच्चे पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में, है ना, तब मैंने आप लोगों को बताया था, क्या बताया था, ये बताया था कि भैया नाउन क्या होता है। तो नाउन हमारे आसपास है, सारी ही चीजें जो हमारे आसपास है नाउन है। हम नाउन से ना घिर रखे हैं, ठीक है। किसी भी चीज का नाम हो गया, किसी पर्सन का नाम, किसी जगह का नाम, किसी थिंग का नाम, किसी आइडिया का नाम, किसी जानवर का नाम, सारी चीजें Nouns हैं, ठीक बेटा। अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूं, ma'am your voice is different today, बेटा मेरा गला ना जा चुका है बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल बैठ चुका है मेरा गला, तो इसलिए वॉइस मेरी आप लोगों को डिफरेंट लग रही होगी। कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दिया है, ये बताओ मेरे को जल्दी से। हाँ दीपक प्रसाद, तुम तो यार मेरे पुराने बच्चे हो, शेयर करो फटाफट और लोगों को बुलाओ और फ्रेंड्स को बुलाओ। चलो ऑल राइट किड्स, सो यहाँ पे बेटा थोड़े एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि जोसेफ क्या है, नाम है, ग्रैंड मदर, टीचर, तो ये कौन है, ये सभी लोग किसकी कैटेगरी में आते हैं, पीपल की कैटेगरी में, hence they are Nouns. Similarly अगर मैं जगह की बात करूं तो फ्रांस बोल दूं, बीच बोल दूं, रेस्टोरेंट बोल दूं, ये सब क्या है, प्लेसेस के नाम। ऐसे ही अगर मैं थिंग्स की बात करूं, book, ball, pizza, animals, cat, lion, fish, philosophy, love, happiness, idea. यानी कि कुछ भी बोल लो, लोग बोल लो, जगह बोल लो, कोई चीज बोल लो, कोई जानवर बोल लो, या कोई आइडियाज बोल लो, जैसे कि लव है ना, हेट, हैप्पीनेस, सैडनेस, फिलोसफी, ये सारी चीजें संज्ञा हैं। हाँ, आप लोग शॉक्ड जरूर हो रहे होगे कि यार ये सब भी Nouns के अंदर आता है, तो हाँ जी, ये सब भी हमारे नाउन का ही पार्ट है। क्लियर? ओके, चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं हम लोग।
अब आपको एक बात बहुत इंपॉर्टेंटली ध्यान में रखनी है कि एक जो नाउन है ना, अभी मैं आपको टाइप्स ऑफ नाउन पढ़ाऊंगी, पर ऐसा भी हो सकता है कि जो एक संज्ञा है ना वो कॉमन नाउन भी हो, कॉन्क्रीट भी हो, एब्स्ट्रैक्ट भी हो, ठीक है, सिंगुलर भी हो। तो ऐसा नहीं है कि एक कैटेगरी के अंदर ही एक नाउन आएगा, एक चीज नाउन के बहुत सारी कैटेगरी में आ सकती है, ठीक है। जैसे कि जो बुक है, जो किताब है, वो कॉमन नाउन भी है, कंक्रीट भी है, काउंटेबल भी है, सिंगुलर भी है। अगर आपको अभी ये टर्म समझ में नहीं आ रहे हैं सो डू नॉट वरी, अभी मैं आप लोगों को एक एक करके ये सारी चीजें समझाऊंगी। ऑल राइट, सॉर्ट है? हाँ बेटा, मैं आप में से बहुत बच्चों को पहचानती हूँ, ठीक है, सभी ब-, मेरे ही बच्चे हो। चलो तो भाई अब हम पढ़ने वाले हैं कॉमन और प्रॉपर नाउन सबसे पहले, ठीक है। अब यहां पर ये पिक्चर देख रहे हो, ठीक है, प्रॉपर नाउन और कॉमन नाउन की। प्रॉपर नाउन क्या बोल रहा है? I am a special name. Proper noun क्या होता है? किसी भी चीज का स्पेसिफिक नाम, जैसे कि आपका नाम है देवकरण हो गया, जसप्रीत कौर हो गया, हो गया, नीरज कुमार हो गया नाम, वंशिका नाम हो गया, ज्योति रानी, ये सब क्या है? ये सब हमारी संज्ञा है, ठीक है ना। तो ये क्योंकि नाम है स्पेसिफिकली, पर अभी मैं बोलूं लड़की, लड़का, लड़की, फिर लड़का, फिर लड़की, ये क्या है? लड़की लड़का तो कोई भी हो सकता है। तो ये क्या है? ये हमारे कॉमन नाउन है। क्लियर? तो जिनका भी स्पेसिफिकली हम किसी चीज को रेफर करते हैं तो वो हो जाता है हमारा proper noun. And in general अगर हम किसी चीज की बात कर रहे हैं तो वो हो जाता है कॉमन नाउन। ये चीज क्लियर हुई बेटा? सॉर्टेड है ये चीज? जल्दी बताओ। ऑल राइट, क्लियर। चलिए, so all nouns are either common और प्रॉपर, है ना। कॉमन नाउन्स क्या करते हैं, जैसे कि मैंने अभी बताया, जनरली चीजों के बारे में बताते हैं। जैसे मैं बोलूं टीचर, टीचर तो कोई भी हो सकता है, बहुत सारी टीचर्स हैं, है ना। अगर मैं बोलूं साइंटिस्ट, अगर मैं बोलूं लाइब्रेरी, कौन सी लाइब्रेरी है ये नहीं बताया मैंने, खाली बोला लाइब्रेरी, ठीक है। अगर मैं बोलती हूँ table, phone, happiness, love, freedom, ये सब बेटा कॉमन नाउन के अंदर आएगा, ठीक। बट अगर मैं बोलती हूँ प्रॉपर नाउन, यानी कि स्पेसिफिकली मैं किसी का नाम ले रही हूँ, जैसे मैं बोलूं, अगर मैं बोलती हूँ कंट्रीज तो वो क्या है? कॉमन। बट अगर मैं स्पेसिफिकली बोलती हूँ इंडिया तो वो क्या है? प्रॉपर। हम हमेशा प्रॉपर नाउन का जो पहला लेटर होता है, चाहे वो वाक्य के बीच में क्यों ना आए, सेंटेंस के बीच में क्यों ना आए, उसे हमेशा कैपिटल में ही लिखेंगे। इस बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। ऑल राइट, सॉर्ट है इतना। चलिए आगे बढ़ रहे हैं अब हम।
अब आपको क्या ध्यान में रखना है, remember that common noun name general thing and proper noun name specific thing. तो आप लोगों को बेटा ध्यान में रखना है कि जो कॉमन नाउन्स हैं वो जनरल थिंग्स को रेफर करते हैं और जो प्रॉपर नाउन्स हैं वो स्पेसिफिक थिंग्स को रेफर करते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर मैंने एक लिस्ट बना रखी है। कॉमन नाउन अगर मैं बोलूं तो टीचर, बट अगर मैं टीचर का नाम बोल दूं जैसे कि प्रोफेसर जॉन या मैं बोल दूं तान्या, तो वो क्या हो जाएगा, प्रॉपर। अगर मैं कॉमन नाउन में जैसे मैंने अभी बोला कंट्री, बट अगर मैं कंट्री बोल दूं इंडिया, कनाडा, तो वो क्या हो जाएगा, प्रॉपर। ठीक है, कॉमन नाउन में अगर मैं बोलूं हॉलीडे, बट वहीं प्रॉपर नाउन में बोल दूं भाई किसका हॉलीडे, होली का हॉलीडे मिला है, दिवाली का हॉलीडे मिला है। अगर मैं बोल दूं डे और फिर प्रॉपर में कौन सा दिन, ट्यूसडे। कॉमन में बोल दूं यूनिवर्सिटी और प्रॉपर में बोल दूं हार्वर्ड यूनिवर्सिटी या फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी, है ना, या फिर कोई सी भी यूनिवर्सिटी बोल सकते हो आप। तो जब भी हम किसी चीज को नाम देते हैं स्पेसिफिकली वो हो जाता है प्रॉपर। क्या ये चीज अभी आप लोगों को क्लियर है, कॉमन और प्रॉपर? जल्दी से बताओ फटाफट से। अगर क्लियर है तो हम एब्स्ट्रैक्ट और कॉन्क्रीट पे बढ़ रहे हैं। जल्दी से बताओ बेटा, ये चीज क्लियर है हमें? बेटा अरीना स्पैम मत करो, ठीक है, जिसकी class अटेंड करनी है आप उसकी class अटेंड कर लीजिए, पर स्पैम मत करो, बार बार एक ही चीज एक ही चीज नहीं बोलो प्लीज। ठीक है भाई, शिवम, ज्योति, दीपक, पूर्णिमा, कांचन, क्लियर है सभी को। All right, very good, very nice, शाबाश बेटा। चलिए तो अब आ जाइए एब्स्ट्रैक्ट और कॉन्क्रीट Nouns पे। बहुत बार क्या होता है कि इवन बड़े लोगों को भी नहीं पता होता कि यार ये इन दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या डिफरेंस है या फिर ये चीजें क्या हैं, एब्स्ट्रैक्ट Nouns क्या हैं, कॉन्क्रीट Nouns क्या हैं। अब देखिए एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है बेटा, name something you can not see और टच। ठीक है, जैसे कि भाववाचक संज्ञा बोलते हैं, है ना, कुछ ऐसा नाम देना ऐसी फीलिंग्स को जिसे हम देख नहीं सकते, जिसे हम टच नहीं कर सकते। They are hard to define, यानी कि हम उसे डिफाइन मतलब व्यक्त नहीं कर पाते। ठीक है, they are that's very hard, उन्हें एक्सप्रेस करना या फिर you know उन्हें डिफाइन करना वर्ड्स में, that is very hard. Alright, जैसे मैं कोई आइडिया बोलूं तो वो क्या हो जाएगा, एब्स्ट्रैक्ट नाउन। कोई फीलिंग्स बोलूं, है ना, कोई मेरे अंदर की भावनाएं बोलूं, जैसे कि ब्रेवरी यानी कि बहादुरी, ये क्या है? ये ना तो कोई चीज है, ना कोई जानवर है, ना किसी इंसान का नाम है, ये क्या है?
ये एक भाव ही है, है ना, बहादुरी, राइट। सो ब्रेवरी क्या हो जाएगा? एब्स्ट्रैक्ट नाउन। ऐसे ही मैं बोलूं दोस्ती, फ्रेंडशिप, वो भी एक नाउन है, है ना। तो जैसे जो ये आइडियाज होते हैं, फीलिंग्स होती हैं, टाइम हो जाता है, ये सब बेटा किसमें आता है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन में आता है। बेटा नोट्स बना रहे हो तो बहुत अच्छी बात है धनिष्का, इवन अभी तो लेक्चर हो रहा है, अभी समझ लो, फिर जब भी आपको फ्री टाइम मिले आप ये वीडियो चैनल पे तो रहेगा ही, आप पॉज कर करके अपने हिसाब से पॉइंटर्स में नोट्स बना सकते हो, ठीक है। नोट्स बना रहे हो तो, तो बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है। और साथ साथ भूलना मत भाई, ठीक है, लेक्चर को लाइक कर दो, एंड अगर तक, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लो, और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करो। कौन कौन है जो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करने वाले हैं, जल्दी से बताओ। Who all are sharing this channel with their friends? Tell me in the comment section, okay? अगर आप ऐसा करते हो then I have a surprise for you. Then मैं आप लोगों से पर्सनली बात करूंगी on Instagram, and if you guys are not on Instagram, I'm gonna call you. All right? चलिए, ऑल राइट, जो चैनल की हर वीडियो को शेयर करेगा, लाइक करेगा, ठीक है, हर लाइव क्लास अटेंड करेगा, प्रॉपरली सब चीजें करेगा, so by the end of this month, ठीक है ना, अभी एक ही हफ्ता बचा है, then I have a surprise for you guys. मैं पर्सनली आप लोगों से वीडियो कॉल पे बात करूंगी। चलिए बेटा, मेंटी क्विज कराऊंगी पर अभी नहीं, ये बात को ध्यान में रख लो, कराऊंगी मैं, ठीक है, पर भाई समझ में आएगा तभी तो कराऊंगी, समझ ही नहीं आएगा, पहले पढ़ाऊंगी नहीं तो फिर मेंटी क्विज करा के क्या करूंगी, सबके जीरो जीरो नंबर आएंगे, मजा नहीं आएगा कुछ। सुन लो, फिर मेंटी क्विज करा दूंगी। तुमने बोल दिया ना एक बार, एक बार बोलना काफी है, तुम एक बार बोल दिया, मैंने सुन लिया, अब मैं पक्का कराऊंगी, मैं प्रॉमिस कर रही हूँ, ठीक है। चलो, मैंने प्रॉमिस कर दिया तो कर दिया, मैं अपना प्रॉमिस नहीं तोड़ती, ठीक है। तो नेक्स्ट है फ्रेंडशिप, फिर है कल्चर। अगर मैं बोलूं सैडनेस, तो ये क्या है, एक तरीके का भाव है, एक तरीके का हमारा इमोशन है, हमारी भावनाएं हैं, राइट। या मैं बोलूं मॉर्निंग, ये क्या है, टाइम है। मैं बोलूं हेल्थ, तो ये जितनी भी चीजें हैं ना बेटा, आइडियाज हो गया, मतलब अब हेल्थ को हम किसके अंदर डालेंगे, ना ये प्लेस है, ना ये किसी का नाम है, ना ये कोई जानवर है, तो इन्हें डिफाइन करना ना बड़ा ही मुश्किल है। तो ये जो एब्स्ट्रैक्ट चीजें होती है ना, यानी कि कोई भी हमारा विचार हो गया, कोई भी हमारी भाव से रिलेटेड चीज हो गई, तो उस वो किसके अंडर आ जाती है, सीधा एब्स्ट्रैक्ट नाउन के अंडर।
ठीक है मैम, कल तो मेरे नेटवर्क प्रॉब्लम के कारण फाइव क्वेश्चन स्किप हो गया। हाँ कल दीपक मैंने कराया था मेंटी क्विज। कोई नहीं यार, इस चैनल पे हम लोग करते रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पर मैं ये नहीं चाहती ना कि मैं सिर्फ ऐसी मतलब you know game खेलने के चक्कर में पढ़ाई तुम लोगों की मिस कराऊं। तो हम लोग मेंटी सेशंस रखा करेंगे, ठीक है, मैं रखा करूंगी मेंटी क्विज सेशंस। अब मैं प्लान कर रही हूँ, मेरे को थोड़ा सा टाइम दो, मैं चाहती हूँ संडे को हम लोग मेंटी क्विज ही मेंटी क्विज खेलें, ठीक है ना। तो मैं रखूंगी, मैं प्रॉमिस कर रही हूँ, मेरे को थोड़ा सा टाइम दो फिगर आउट करने के लिए। I let you know guys super soon. चलिए आ जाओ बेटा कॉन्क्रीट Nouns पे। कॉन्क्रीट Nouns क्या होते हैं? Name things that you can physically touch और सी। ऊपर क्या था कि आप देख नहीं पा रहे, आप छू नहीं पा रहे, पर वही चीज नीचे क्या है कि जो आप फिजिकली देख पाओ, छू पाओ, उन्हें बोलते हैं कॉन्क्रीट Nouns. ठीक है, जैसे कि अंकल चार्ली, अंकल चार्ली को देख सकते हो, ये मत पूछना मैम कौन है आपके अंकल, नहीं, एग्जाम्पल दिया मैंने। मैं बोलूं एलिफेंट, ठीक है, मैं बोलूं कि टेलीफोन, ये सब चीजें हम लोग देख सकते हैं। We can physically touch, we can physically see, hence क्या है हमारा कॉन्क्रीट नाउन। सॉर्टेड। नेक्स्ट आ जाओ काउंटेबल और अनकाउंटेबल Nouns पे। काउंटेबल Nouns क्या होते हैं और अनकाउंटेबल Nouns क्या होते हैं। तो पहले हम लोग बात करने वाले हैं बेटा काउंटेबल Nouns. हाँ बेटा इसी चैनल पे होगी ज्योति रानी, इसी चैनल पे होगी और बहुत ही मजेदार तरीके से होगी, ठीक है। ये नहीं कि मैं बोरिंग खड़ी हुई हूँ और मैं बोले जा रही हूँ भाई दो क्विज का आंसर दो दो दो, नहीं, मैं बहुत नई नई चीजें तुम्हारे लिए प्लान कर रही हूँ। कोई भी तुम्हें आइडिया आता है कि मैम हमें इस चैनल पे ये चाहिए, तो आप लोग मुझे बेटा कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं आपकी हर एक कमेंट का भी रिप्लाई करती हूँ, आप लोगों ने देखा हो तो, ठीक है। और या फिर मुझे Instagram पे बताओ, ठीक, भले ही मैं मैसेज का रिप्लाई थोड़ा लेट करूँ क्योंकि बहुत ही हेक्टिक डे होता है मेरा, पर मैं करूंगी जरूर आप लोगों का रिप्लाई, ठीक है। और जो आप बोल रहे हो ना, आपकी हर एक चीज मैं सुनती हूँ, आपकी हर एक चीज मैं करूंगी चैनल पे, बस मुझे थोड़ा सा टाइम चाहिए। ऐसा नहीं होता ना कि आपने बोला और हो गया, आपने बोल दिया, मैंने सुना, अब मैं करूंगी जरूर, ये मेरा प्रॉमिस है, ठीक है। चलिए तो बात करेंगे काउंटेबल Nouns की। All common nouns can either be counted with numbers or cannot be counted. है ना, आप जितने भी कॉमन Nouns हैं, नहीं तो आप उन्हें काउंट कर सकते हो, नहीं तो आप उन्हें काउंट नहीं कर सकते हो। काउंटेबल Nouns जो होते हैं उन्हें हम इजीली काउंट कर सकते हैं। अब जैसे ये कितने एप्पल हैं जो उछल रहे हैं पीछे, दो, हमने काउंट कर दिया ना तुरंत, तो ये क्या हो गए हमारे काउंटेबल Nouns. अरे कितने क्यूट है ना, मतलब ये बड़े क्यूट लग रहे थे मेरे को, तो मैं इसलिए ये वाला डाल के ले आई।
हाँ बेटा देवकरण, हिंदी की क्लासेस भी जल्दी चालू होंगी चैनल पे, ठीक है, we are working on it. तो countable nouns can be easily counted. You could count the number of apples in a basket, ठीक है ना। क्या कर सकते हो आप, अगर मैं आपको एक बास्केट दूं, उसमें मैं एप्पल्स रख दूं, आप इजीली काउंट कर लोगे ना, ठीक। जैसे कि पाँच एप्पल हैं, दो एप्पल है, तीन एप्पल है, या फिर आपके क्लासरूम में जितने डेस्क होते हैं आप डाउनलोड डाउनलोड कह रही हूँ, <laughs> काउंट कर सकते हो ना कि भाई एक दो तीन चार five six seven eight nine ten eleven twelve कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो? कर सकते हो। तो इसीलिए वो क्या हो जाता है हमारा काउंटेबल नाउन, ठीक है। तो जैसे कि टोमेटो हो गया, कंप्यूटर हो गया, फिंगर हो गया, हाउस हो गया, एलिफेंट, कोई भी चीज जिसे हम काउंट कर पाए वो है काउंटेबल, ठीक है। चलिए बेटा दीपक प्रसाद, ये मैं आपको आठ बजे वाली class में बताऊंगी, आज हमारा आखिरी लेक्चर है ना स्पोकन का, वहां मैं आपको ये चीज बताऊंगी, ठीक है। अभी के लिए अपन यहाँ पे फोकस करते हैं। तो अगर मैं आपके साथ बात करूं बेटा अनकाउंटेबल Nouns की, ठीक, तो अनकाउंटेबल Nouns क्या होते हैं, बहुत ही मुश्किल होता है उन्हें काउंट करना या उन्हें अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड कर देना, ठीक, क्योंकि अनकाउंटेबल Nouns जनरली क्या होते हैं, नाम होते हैं किस चीज का, कोई भी एब्स्ट्रैक्ट आइडिया। अभी मैंने बताया था ना एब्स्ट्रैक्ट आइडिया क्या होता है, कोई भी भाव, जैसे कि love, sadness, safety, freedom, power, alright. या फिर कोई टाइनी सा ऑब्जेक्ट होगा, जैसे कि रेत हो गई, राइस हो गया, आपका कोई पाउडर हो गया। आप क्या कभी भी, अब इस पानी को मैं काउंट कर सकती हूँ या मैं इसको सेपरेट पार्ट्स में क्या डिवाइड कर सकती हूँ? नहीं कर सकती ना, कि ये एक पानी, ये दो पानी, ये ऐसे कर दूं और यहाँ का पानी यहीं रहे, यहाँ का पानी यहाँ रहे, ऐसा हो सकता है? नहीं हो सकता, ठीक है। चलिए, तो जनरली अनकाउंटेबल नाउन आप देखोगे कि भाई इनका कोई भी क्लियर फॉर्म नहीं होता, जैसे लिक्विड और गैस का नहीं होता। वाटर हो गया, ऑक्सीजन हो गया, मिल्क हो गया, कॉफी हो गया, एयर हो गया, ये सारे हमारे Nouns हैं, पर अनकाउंटेबल क्योंकि इन्हें गिना नहीं जा सकता, ठीक है। क्लियर? चले आगे। ऑल राइट, चलो कलेक्टिव Nouns। अब अगर अपन बात करें बेटा किसकी, कलेक्टिव Nouns की, ठीक है, तो collective nouns are made of more than one word which describe a group of people और things as one unit. Alright, collective, देखो कलेक्ट यहाँ पे ना वर्ड से ही समझ आ रहा है कि कोई समूह की बात हो रही है, कोई ग्रुप की बात हो रही है, ठीक है, तो कभी भी आप देखोगे कि एक से ज्यादा जो चीज है, ग्रुप में जो चीज है, जो चीजें एज अ यूनिट है, वो क्या हो जाएगा हमारा कलेक्टिव नाउन। ठीक है ना। आप इसे कैसे सोच सकते हो, think of it as a collection of things together. कोई भी चीजें हैं वो साथ में है, जैसे हमें शौक होता है हम चीजों को कलेक्ट करके रख लेते हैं, राइट। तो थिंक इन दैट वे। जैसे कि आपने देखा होगा लोगों की बहुत भीड़ कहीं पर इकट्ठा हो गई तो अपन क्या बोलते हैं, अ क्राउड ऑफ पीपल। ये क्या है, कलेक्टिव नाउन है। यहाँ पे रोज देख रहे हो, पर जब ये ग्रुप में है तो रोजेज हो गए, तो ये क्या है, ये कलेक्टिव नाउन हो गया, है ना। कोई भी चीज कलेक्शन में है। क्लियर है इतना हम सभी को? कोई डाउट है हमें? चलिए, जैसे कि फैमिली हो गया, फैमिली किससे बनती है, फैमिली वर्ड किसको दिया? मैं अकेली खड़ी हो जाऊं, क्या मैं फैमिली हूं? नहीं, बट यहाँ मेरे मम्मा आ जाए, यहाँ मेरे पापा आ जाए, मेरी मासी आ जाए, मेरे मामा आ जाए, सब लोग आ जाए, मेरे कजिन्स आ जाए, तो हम पूरा हमारा ग्रुप बना के क्या बनेगा, मेरा परिवार, माय फैमिली, राइट। तो इसीलिए फैमिली जो नाम दिया गया किसको दिया गया है, पूरे ग्रुप को, है ना, खाली एक से नहीं बनता फैमिली। ऐसे ही हर्ड ऑफ एलिफेंट्स कब बोलते हैं, जब बहुत सारा हाथी, बहुत सारा हाथी बोल रही हूँ, बहुत सारे हाथी जब झुंड में होते हैं। अ बंच ऑफ फ्लावर्स, ये बंच नाम क्यों दिया है, जब भी फ्लावर्स ग्रुप में हो, right. Cabinet, cabinet of ministers बोलते हैं, है ना, जब सारे ही मिनिस्टर्स बैठे होते हैं, ग्रुप में होते हैं। टीम किसको बोलते हैं, क्या एक बंदे से खाली मेरे से टीम बन जाएगी? नहीं, मेरे साथ और अपने को लोग चाहिए, तो उनको अपन टीम बोलते हैं। तो इन्हें हम बोलते हैं बेटा collective noun. Hope this is clear to you. आगे बढ़ते हैं कंपाउंड Nouns की तरफ। कंपाउंड Nouns वो होते हैं जो दो या दो से ज्यादा शब्द से बनाकर, अ, मिलकर बनते हैं। जैसे कि यहां पर देखिए, यहाँ पे लिखा है बैक स्पेस, बटन होता है ना कंप्यूटर में बैक स्पेस, तो किससे बना है, दो शब्दों को मिला के बना है, बैक और स्पेस, बैक स्पेस। ऐसे ही ब्लैक बोर्ड, ठीक है ना, ये देख रहे हो ना ब्लैक बोर्ड, तो ये किससे बना है, अगर मैं बोलूं ब्लैक प्लस बोर्ड तो ही तो बनेगा ना ब्लैक बोर्ड। तो ये दो अलग-अलग शब्द हैं, इन्हें जोड़कर मैंने एक शब्द बना दिया, तो ये हो गया कंपाउंड नाउन। ठीक है, एवरीथिंग, अगर मैं बोलती हूं यहां पर एवरीथिंग, ठीक है ना, ये लिखा है, तो यहां पे मैंने लिखा एवरी प्लस मैंने लिखा थिंग, तो इन दो से मेरा एक शब्द निकल के आया एवरीथिंग, है ना, तो ये क्या हो गया मेरा कंपाउंड नाउन।
क्लियर? ऐसे मैं बोलूं इयररिंग या फिर मैं बोलूं हैंड राइटिंग, तो हैंड और राइटिंग से मिलके बना क्या? Hand writing. Tooth paste, tooth plus paste, toothpaste. Weekend, week plus end, weekend. Is this clear? तो बेटा ऐसे शब्दों को अपन बोलते हैं, क्या बोलते हैं? कंपाउंड Nouns बोलते हैं। आगे आ जाइए पॉजेसिव नाउन पे, ठीक है ना। पॉजेसिव नाउन क्या होते हैं? पॉजेसिव नाउन होते हैं वो वाली संज्ञा जो कुछ ओनरशिप दिखाए, कोई पोजेशन दिखाए कि ये चीज मेरी है। किसकी है? मेरी है। अगर मैं बोल रही हूं कि ये पेन मेरा है तो अपन इसको क्या लिख सकते हैं? तान्यास पेन। तो यहाँ पे आप लोग एक चीज अगर आप लोगों ने नोटिस करी है तो मैंने ये अपोस्ट्रोफी लगाया है ना, यानी कि ऐसे करके एस लगाया। ये मैंने क्यों लगाया? ये मैंने लगाया मेरा पोजेशन दिखाने के लिए कि ये चीज किसकी है, मेरी है। तो इसे बोलते हैं पॉजेसिव Nouns, ठीक है ना। जैसे मैं बोलूं सैंड्राज शूज, तो शूज किसके हैं? The shoes belong to Sandra. जूते किसके हैं? स्पेसिफिक चीज किसको बिलोंग कर रही है? सैंड्रा को बिलोंग कर रही है। अगर मैं बोलूं the boy's bicycle, the boy's bicycle, है ना, तो इससे क्या पता चल रहा है कि जो साइकिल है ना किसकी है? वो बॉय की है, उस लड़के की है, उसका, उसकी प्रॉपर्टी है वो। The students intelligence, यानी कि क्या पता चल रहा है इससे कि जो स्टूडेंट है उसके पास क्या है? इंटेलिजेंस है, है ना, बुद्धि है, इंटेलिजेंट है बच्चा। तो इन सबको हम बोलते हैं पॉजेसिव नाउन, जिससे हमें कोई ओनरशिप पता चले या फिर जो हमें पोजेशन का बोध कराए। सॉर्टेड? इतना आया मगज में? चलो आगे देखो। अब इस चीज पे ध्यान दो कि जब भी कोई सिंगुलर नाउन है, सिंगुलर पता है ना, एक वचन, जब भी आपको सिंगुलर नाउन को बेटा पॉजेसिव नाउन बनाना है, ठीक है, ध्यान दो प्लीज, ध्यान दो। जब भी आपको क्या करना है, किसी एक वचन यानी कि किसी सिंगुलर नाउन को पॉजेसिव नाउन बनाना है, तो आप क्या करेंगे, अपोस्ट्रोफी ऐड कर देंगे, उसके साथ में एस लगा देंगे। अपोस्ट्रोफी मैंने बताया ना अभी क्या होता है, ये जो आपको ये दिख रहा है ना, ये ऐसे करके, ये होता है अपोस्ट्रोफी। जैसे कि जॉय लिखा है, ठीक है, जॉय है। अब जॉयज स्वेटर, क्या दिखाना है मुझे कि ये जो स्वेटर है वो जॉय का है, तो मैंने जॉय लिखे, अपोस्ट्रोफी एस लगाया और आगे स्वेटर लिख दिया।
अब अगर बॉय लिखा है तो अगर मुझे इसको क्या बनाना है, पोजेसिव नाउन बनाना है। अगर मैं तुम्हें बोलती हूँ कि चलो एक बच्चा उठा लेते हैं, निधि, हाँ निधि ने खुद ही बना दिया, Nidhi is book, very good very good, है ना। तो बॉयज बुक, सोफा लिखा है, सोफाज कुशंस। तो जब भी किसी सिंगुलर नाउन को पोजेसिव नाउन बनाएंगे तो अपोस्ट्रोफी के साथ एस लगाएंगे, ठीक है। इतना क्लियर हो गया आपको? चलिए फिर आगे देखो। अब लिखा है to make a singular noun, अच्छा ये हो गया क्या? हाँ ये हो गया। ये देखो लिखा है to make a plural noun आप possessive noun you must look at the last letter of the word. अभी तक हम बात कर रहे थे सिंगुलर को अगर हमें पोजेसिव बनाना है, बट अगर आपकी जो संज्ञा है वो बहुवचन है, वो प्लूरल है, तो अब आप उसको पोजेसिव कैसे बनाएंगे? तब आप बेटा वर्ड का ना एकदम लास्ट लेटर देखोगे। वर्ड का क्या देखोगे? Last letter. जैसे कि यहां पर पहले वाली स्लाइड में क्या था, खाली बॉय, ठीक है, मेरी बात को ध्यान से सुनना। पहले वाली स्लाइड पे बॉय था, बट अगर मैं यहां पर लिखती हूँ बॉयज, तो मैंने क्या बोला, मैंने आपको बोला कि आप लोग वर्ड का लास्ट लेटर देखो, लास्ट लेटर क्या है, एस है, ठीक है। तो अब अगर आपका नाउन का लास्ट लेटर एस आ जाता है तो आपको क्या करना है, आपको इसके एंड में अपोस्ट्रोफी लगाना है, ठीक है। मैंने क्या बोला कि प्लूरल यानी कि अगर बहुवचन है आपका नाउन और अगर आपको उसको पॉजेसिव बनाना है तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, अपने नाउन का लास्ट लेटर देखेंगे, ठीक है। लास्ट लेटर अगर आपका एस है तो आप उस एस के बाद अपोस्ट्रोफी लगाएंगे, क्लियर। जैसे कि यहाँ पे बॉयज है, लास्ट लेटर एस है, तो हमने एस के बाद अपोस्ट्रोफी लगा के बॉयज टॉयज लिख दिया। वो मेन है तो अगर ये होता W O M A N है ना, तो, तो वो सिंगुलर होता, पर ये क्या है, ये बहुवचन है, ठीक। पर इसका आप देखोगे लास्ट लेटर एस नहीं है, तो जिसका लास्ट लेटर एस नहीं है और वो प्लूरल है उसमें आप नॉर्मली एस लगा सकते हो, वुमेन्स राइट्स। बट जिसका ऑलरेडी बेटा लास्ट लेटर एस है वहां आप ऐसे नहीं लिखोगे, देखो ये गलत हो जाएगा। अगर आप ये करते हो ना कि स्टूडेंट्स दिया है और आप इसी के आगे एस लगा देते हो तो ये हो जाएगा आपका गलत। अगर ऑलरेडी लास्ट लेटर एस है तो आप एंड में अपोस्ट्रोफी लगाएंगे। इतना आ गया मगज में, गया समझ में? Is this clear? जल्दी बताओ।
ठीक है, चलिए, so that's all for today. ये था आपका बेटा Nouns पे लेक्चर, ठीक है। आई होप कि आपको Nouns क्लियर है। आप लोग Instagram पे फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है और ये मेरा यूजर नेम है, ठीक है। चलिए तो एक बार देख लेते हैं कि भाई आज हमने क्या-क्या पढ़ा। Possessive noun, compound, collective, uncountable, countable, abstract, concrete, common, proper और बेसिक इंट्रोडक्शन। तो ये सब आपको आ गया है, ठीक है। चलिए, सो मेंटी क्विज बेटा मैं कराऊंगी, ठीक है, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगी, मैं पोस्ट डालती रहती हूँ तो आपको यूट्यूब पे दिख जाएगा। Also like this video, share this video to your friends and, uh, क्या बोल रहे हो बेटा, ज्योति रानी बड़ा ही स्पैम करते हो आप, कसम से, आपसे तो मैं पर्सनली डील करूंगी, ठीक है। चलिए, हाँ बेटा, मेंटी क्विज जब कराऊंगी तब मैं आपको बता दूंगी। Do let me know in the comment section कि आपको आज का लेक्चर कैसा लगा and keep watching your class. हम लोग ऐसे ग्रामर की सीरीज हर सैटरडे लाते हैं और आपके लिटरेचर पार्ट मैं आपको मंडे को कराती हूँ, है ना। तो देखते रहो 5 PM and 7 PM. I will see you guys in the next lecture. तब तक के लिए बाय बाय।